नरेंद्र मोदी के तीसरी बार प्रधानमंत्री बनने के बाद से भारतीय जनता पार्टी में अंदर खाने कुछ भी ठीक नहीं चल रहा है। इसका अंदाजा आप इस बात से लगा सकते हैं कि राजस्थान के कद्दावर नेता और मंत्री किरोड़ी लाल मीणा ने अपने पद से इस्तीफा दे दिया है। जहां एक तरफ राजस्थान में बगावती सुर सुनाई दे रहे हैं, वहीं दूसरी तरफ मैं आपको बता दूं कि गृह मंत्री अमित शाह और नितिन गडकरी आमने-सामने हो आ गए हैं। हालत तो ये हो चुकी है कि गडकरी गृह मंत्री अमित शाह का नाम तक लेने के लिए तैयार नहीं है। ऐसे हालातों में गडकरी को अमित शाह ने बोलते समय बीच में टोक दिया और जब टोक दिया तब ये वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो गया। तो फिलहाल गडकरी को शाह ने कैसे टोका है आपको वीडियो दिखाएंगे, लेकिन उसके पहले खबर का बैकग्राउंड फटाफट से बता देते हैं। तो जैसा कि आप जानते हैं कि जब भी सदन का सत्र चल रहा होता है तो भारतीय जनता पार्टी भारतीय जनता पार्टी के ही सांसदों की संसदीय दल की मीटिंग बुलाती है। इस मीटिंग में तय किया जाता है कि सदन में किस पर चर्चा करनी है, किस बिल को पास करवाना है, क्या करना है, क्या नहीं करना है। लेकिन इस बार मंगलवार को ये संसदीय दल की मीटिंग नहीं बुलाई गई। जी हां, आपको बता दें कि हर मंगलवार को जब सदन का सत्र चल रहा होता है तो बीजेपी के सांसदों की मीटिंग बुलाई जाती है। इस बार बीजेपी के सांसदों की नहीं बल्कि एनडीए के घटक दलों की मीटिंग बुलाई गई है। खबर भी मौजूद है, खबर आप देखिए, इसमें लिखा हुआ है डेक्कन हेराल्ड की खबर में कि प्रधानमंत्री मोदी मंगलवार को एनडीए संसदीय दल की बैठक को संबोधित कर सकते हैं। अब तो संबोधन भी हो चुका है, मीटिंग भी हो चुकी है। आप तस्वीरें देख सकते हैं कि किस तरीके से संसदीय दल की मीटिंग बुलाई गई है और एनडीए के सारे नेता यहां पर मौजूद हैं। अब समझने वाली बात है कि भारतीय जनता पार्टी के पास बहुमत नहीं है, तो चलिए एनडीए के संसदीय दल की मीटिंग बुलाई गई है जहां पर एनडीए के भी नेता मौजूद हैं और बीजेपी के भी सांसद मौजूद हैं। लेकिन मैं यहां पर आपको बता दूं कि जब से तीसरी बार भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनी है तब से अब तक एक बार भी बीजेपी के सांसदों की मीटिंग नहीं बुलाई गई है। तो ऐसे में सवाल ये खड़ा होता है कि क्या प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को बगावत का डर सता रहा है, क्योंकि खबरें निकलकर सामने आ रही हैं कि बीजेपी और आरएसएस के बीच कुछ भी ठीक नहीं चल रहा है और ऐसे हालातों में अगर बीजेपी सांसदों की मीटिंग बुला ली गई तो बगावत हो सकती है। हो सकता है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से सांसद डायरेक्ट सवाल कर लें और सवालों से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कितना भागते हैं ये किसी से छुपा हुआ नहीं है। तो मैं आपको बता दूं कि खेला इतना चरम पर चल रहा है कि अभी तक एक बार भी बीजेपी के सांसदों की संसदीय दल की मीटिंग नहीं बुलाई गई है।
ऐसे हालातों में नितिन गडकरी नाराज दिखाई दे रहे हैं। तस्वीरें आप देख सकते हैं कि जब एनडीए संसदीय दल की मीटिंग होती है तो नितिन गडकरी पीछे की तरफ खड़े हुए नजर आते हैं, ना आगे आते हैं, ना ताली बजाते हैं, ना नारे लगाते हैं। और ऐसा ही कुछ जब संसद के सेंट्रल हॉल में पहली बार एनडीए की संसदीय दल की मीटिंग हुई थी तब भी नजर आया था। आप तस्वीरें देख सकते हैं कि किस तरीके से नितिन गडकरी ना टेबल बजाते हैं, ना मोदी मोदी के नारे लगाते हैं, ना खड़े होकर ताली बजाते हैं और तो और नाराज नजर आते हैं। यहां पर मैं आपको बता दूं कि एक अहम रूल को भी बायकॉट कर दिया गया। रूल ये कहता है कि जो भी पार्टी सरकार बनाने वाली है पहले वो संसदीय दल की मीटिंग बुलाती है अपनी पार्टी के नेताओं के साथ, उसमें जिसको भी प्रधानमंत्री बनाना है उसको चुना जाता है, जिसके बाद घटक दलों की मीटिंग होती है और घटक दलों की मीटिंग में नेता चुन लिया जाता है, जिसके बाद राष्ट्रपति को प्रस्ताव दिया जाता है। लेकिन मैं आपको बता दूं कि इस बार भारतीय जनता पार्टी ने अपने सांसदों की मीटिंग ना बुलाकर डायरेक्ट एनडीए संसदीय दल की मीटिंग बुलाई, जिसमें पीएम मोदी को चुन लिया गया। नरेंद्र मोदी का नाम निकलकर सामने आया और उसके तुरंत बाद राष्ट्रपति को प्रस्ताव दे दिया गया। तो खेला कितना चरम पर चल रहा है, किस तरीके से बीजेपी सांसदों की मीटिंग को बायकॉट किया जा रहा है, आप देख सकते हैं। अब ऐसे में नितिन गडकरी नाराज दिखाई दे रहे हैं। हालत तो ये हो चुकी है कि नितिन गडकरी गृह मंत्री अमित शाह का नाम तक लेने के लिए तैयार नहीं हैं।
महोदय, मैं प्रस्ताव करता हूँ कि श्री ओम बिरला जो इस सभा के सदस्य हैं, उनको इस सभा के अध्यक्ष के रूप में चुना जाए।
Shri Nitin Jairam Gadkari to second the motion.
माननीय अध्यक्ष महोदय, आदरणीय प्रधानमंत्री जी ने इस सभागृह आदरणीय अमित शाह जी ने जो प्रस्ताव रखा है उसका मैं अनुमोदन करता हूँ।
तो आप देख सकते हैं सदन का ये वीडियो अब सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है और दावा किया जा रहा है कि नितिन गडकरी गृह मंत्री अमित शाह का नाम तक लेने के लिए तैयार नहीं है। मैं आपको बता दूं, ये नॉर्मल रूटीन प्रक्रिया होती है कि जब भी स्पीकर चुना जाता है तो उसके पहले जो आदमी बोला होता है, जो सांसद बोला होता है, उसका समर्थन आगे बोलने वाला सांसद करता है। जैसे कि मान लीजिए जीतन राम मांझी का समर्थन शिवराज सिंह चौहान ने किया तो शिवराज सिंह चौहान का समर्थन गृह मंत्री अमित शाह करेंगे और अमित शाह का समर्थन नितिन गडकरी को करना होगा। लेकिन नितिन गडकरी यहां पर गृह मंत्री अमित शाह का नाम ना लेकर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का नाम लेते हुए नजर आते हैं, जिस पर गृह मंत्री अमित शाह उन्हें बीच में ही टोक देते हैं और कहते हैं कि आपको अमित शाह बोलना है। आप तस्वीरें देख सकते हैं, वीडियो भी देख सकते हैं कि किस तरीके से गडकरी हड़बड़ा जाते हैं। तो कुछ भी ठीक नहीं चल रहा है। ये तस्वीरें, ये वीडियो अपने आप में साफ करते हुए नजर आ रहे हैं। हो सकता है कि नितिन गडकरी ने भूलवश अमित शाह का नाम ना लिया हो, लेकिन यहां पर सबसे बड़ा सवाल तो इस बात का खड़ा होता है कि आखिर क्यों बीजेपी संसदीय दल की मीटिंग अभी तक नहीं बुलाई गई है। सरकार भी बन गई है, गठन भी हो गया है, प्रधानमंत्री भी चुन लिया गया है, लेकिन बीजेपी सांसदों की ऐसी एक कोई मीटिंग नहीं हुई है जिसमें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का डायरेक्ट इंटरेक्शन अपने सांसदों के साथ हो सके। तो फिलहाल खबरों से आप अंदाजा लगा सकते हैं, तस्वीरों से आप अंदाजा लगा सकते हैं कि भारतीय जनता पार्टी में आपसी कितनी खींचतान मची हुई है। दावा किया जा रहा है कि आरएसएस ने खेल कर दिया है, बीजेपी सांसद नाराज हैं, इसके चलते बीजेपी संसदीय दल की मीटिंग नहीं बुलाई जा रही है। क्योंकि आप जानते हैं कि पहले ही खबरें निकलकर सामने आई थी कि मोदी की जगह गडकरी को प्रधानमंत्री बनाना चाहता है आरएसएस और आरएसएस गडकरी पर दांव चल सकता है। अब जब मौका ही नहीं मिला तो आरएसएस कैसे दांव चलेगा, सवाल खड़ा होता है। तो खेल कैसे चल रहा है आप देख सकते हैं। ये सरकार बनाकर भी भारतीय जनता पार्टी किस तरीके से टेंशन में दिखाई दे रही है, बैकफुट पर दिखा रही दिखाई दे रही है और अपने ही नेताओं से भागती हुई नजर आ रही है। आप तस्वीरों से और संसदीय दल की मीटिंग ना बुलाने से समझ सकते हैं। तो फिलहाल आपको क्या लगता है कि क्या गडकरी नाराज हैं, और अगर गडकरी नाराज हैं तो क्या राजस्थान के बाद अब गडकरी भी बगावत कर सकते हैं? क्योंकि गडकरी लगातार आरएसएस के संपर्क में दिखाई दे रहे हैं और यहां पर सिर्फ बगावत राजस्थान में नहीं हो रही है। आपको बता दें कि उत्तर प्रदेश से लेकर महाराष्ट्र तक का हाल बुरा दिखाई दे रहा है। ऐसे में भारतीय जनता पार्टी बुरी तरीके से फंस गई है। तो फिलहाल इस पूरी खबर पर आपकी क्या राय है और आपको क्या लगता है कि आखिर क्यों अभी तक बीजेपी संसदीय दल की मीटिंग नहीं बुलाई गई है? इस सवाल के जवाब में आप जो भी सोचते हैं हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें, सब्सक्राइबर बटन दबाएं, हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, ज्वाइन करें। फिर मिलते हैं अगली खबर के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।